Hello and welcome to War of Aspirants. ये क्लास है Foundation Course Hindi की BA BSc BCom second year के लिए। तो आइए इस पूरे एग्जाम का पैटर्न देखते हैं और एक्सप्लेनेशन के साथ चीजों को समझने का प्रयास करते हैं। आप इसके पैटर्न को बहुत ध्यान से देखिएगा। इसमें जो सबसे पहला क्वेश्चन आता है उसमें आपसे ये कहता है कि किसी एक पर संक्षिप्त लेख लिखिए। आपसे एक आर्टिकल लिखवाता है और ये क्वेश्चन ट्वेंटी मार्क्स का है, बीस नंबर का क्वेश्चन है। और वो प्रमुख हस्तियां जिनके ऊपर लेख लिखवाया जाता है वो कुछ इस प्रकार से हैं। राजा राममोहन राय के ऊपर आ सकता है, होमी जहांगीर भाभा के ऊपर भी आ सकता है, महात्मा गांधी के ऊपर भी आ सकता है। इसके अलावा महामना मदन मोहन मालवीय के बारे में पूछा जा सकता है और लाला लाजपत राय के बारे में भी लेख लिखवाया जा सकता है। लेकिन जो क्वेश्चन आपके सामने आएगा वहां पर केवल तीन ही आपको विकल्प दिए रहेंगे और, और उन तीन में से छांटकर आपको किसी एक के ऊपर लेख लिखना पड़ेगा। मैंने आपको यहाँ पांच ऑप्शंस बता दिए हैं, इनमें से आप कोई तैयार कर लीजिए। अब हम जब इन सभी पर नजर डालते हैं तो हमें इसमें सबसे आसान जो लेख लगता है वो लगता है महात्मा गांधी के ऊपर। मोस्ट ऑफ the students इसी को प्रेफर करते हैं। अब ये इस बात के ऊपर डिपेंड करता है कि जब आपकी परीक्षा में वहां पर तीन विकल्प आएंगे कि उनमें महात्मा गांधी हैं या नहीं है। अब यदि वहां पर महात्मा गांधी वाला ऑप्शन नहीं है और आप महात्मा गांधी ही याद करके ले गए तो फिर दिक्कत हो जाएगी, और यदि ये विकल्प है तो फिर बड़ी आसानी है आपके लिए। तो फिलहाल आपकी भावनाओं के अनुसार महात्मा गांधी का संक्षिप्त लेख मैं यहाँ आपको करा रहा हूँ, लेकिन मैं आपको ये सलाह देता हूँ कि महात्मा गांधी के अलावा आप एक बार लाला लाजपत राय या फिर राजा राममोहन राय के बारे में भी पढ़ लीजिएगा। प्रश्न आपको कुछ इस तरह से ही मिलेगा और उसके नीचे आपके सामने तीन विकल्प रहेंगे और उन तीन में से आपको किसी एक हस्ती पर, किसी एक महापुरुष पर अपना आर्टिकल लिखना और बीस नंबर का ही क्वेश्चन है। तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले महात्मा गांधी के बारे में हम समझने का प्रयास करते हैं और मैं बहुत अच्छी तरह से आपको एक्सप्लेन करने वाला हूं आसान भाषा में, जिससे कि आपको याद करने में भी आसानी रहे। चलिए तो इस प्रश्न का उत्तर देखते हैं। अब हम करने जा रहे हैं महात्मा गांधी पर संक्षिप्त लेख। आइए सबसे पहले बात करते हैं इनके परिचय की। महात्मा गांधी जी का जन्म दो अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर को गुजरात के पोरबंदर नामक स्थान पर हुआ था। ये वो पंक्ति है जो हम सभी को पता होती है नॉर्मली। इनका पूरा नाम था मोहनदास करमचंद गांधी। इनके नाम के जो ये दो शब्द हैं करमचंद गांधी, ये इनके पिताजी का नाम है, इनका नाम था मोहनदास। तो इनका पूरा नाम कुल मिला के क्या हुआ, मोहनदास करमचंद गांधी। उनके पिता का नाम था करमचंद गांधी। महात्मा गांधी जी की माता का नाम पुतलीबाई था, जो करमचंद गांधी जी की चौथी पत्नी थी। ये करमचंद गांधी जी की फोर्थ वाइफ थी। और महात्मा गांधी अपने पिता की चौथी पत्नी की अंतिम संतान थे, यानी महात्मा गांधी अपनी माता पुतलीबाई के सबसे छोटे पुत्र थे, सबसे छोटी संतान थे। महात्मा गांधी को ब्रिटिश शासन के खिलाफ भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन, इंडियन नेशनल मूवमेंट का नेता और राष्ट्रपिता माना जाता है। अब बात करते हैं इनके परिवार की। गांधी जी की मां पुतलीबाई अत्यंत धार्मिक थी। उनकी दिनचर्या, उनकी डेली लाइफ घर और मंदिर में ही व्यतीत हो जाती थी। वे नियमित रूप से फास्ट रखती थी, उपवास रखती थी और परिवार में किसी के बीमार पड़ने पर उसकी सेवा शुश्रूषा में दिन रात एक कर देती थी। यहाँ पर दो शब्द आए हैं, सेवा और एक शब्द आया है शुश्रूषा। इनमें फर्क ये होता है, देखिए वास्तव में जो सेवा का मतलब होता है वो होता है सर्विस। जैसे हम किसी कंपनी की सर्विसेज यूज करते हैं और बदले में उसको पैसा देते हैं। जैसे मान लीजिए आप मोबाइल फोन में किसी कैरियर को यूज कर रहे हैं, बाकायदा उसमें आप रिचार्ज कराते हैं तो वो फिर आपको सर्विस दे रहे हैं। तो वास्तव में जो सर्विस होती है वो एक मूल्य के बदले में होती है। लेकिन ये जो शब्द है शुश्रूषा, ये बिना किसी मूल्य में की जाने वाली सेवा होती है। शुश्रूषा का मतलब होता है बिना किसी मूल्य के की जाने वाली सेवा। इस शब्द को ध्यान रखिएगा क्योंकि ये शब्द आपसे शब्द शुद्धि में भी पूछा जा सकता है। आगे बढ़ते हैं। महात्मा गांधी का लालन पालन वैष्णव मत के परिवार में हुआ था, अर्थात महात्मा गांधी का जो परिवार था वो भगवान विष्णु के भक्त थे, वैष्णव मत को वो मानते थे।
और उन पर कठिन नियमों वाले जैन धर्म का भी गहरा प्रभाव पड़ा। और आप जानते हैं कि जैन धर्म के जो मुख्य सिद्धांतों में क्या आता है, अहिंसा और विश्व की सभी वस्तुओं को शाश्वत मानना। शाश्वत का मतलब होता है अनंत, हमेशा। इस प्रकार उन्होंने स्वाभाविक रूप से अहिंसा, शाकाहार, आत्मशुद्धि के लिए उपवास आदि को अपने जीवन में अपनाया। आगे बढ़ते हैं और अब बात करते हैं उनके विद्यार्थी जीवन की। मोहनदास एक औसत विद्यार्थी थे। हालांकि उन्होंने कभी-कभी पुरस्कार और छात्रवृत्तियां भी जीती थी। उन्होंने कभी-कभी प्राइज और स्कॉलरशिप्स भी जीती और वे पढ़ाई और खेल दोनों में ही तेज नहीं थे। वे बीमार पिता की सेवा करना, घर के कामों में मां का हाथ बटाना और समय मिलने पर दूर तक अकेले सैर पर निकलना उन्हें पसंद था, घूमने निकल जाना उन्हें पसंद था। उन्होंने एक बात कही है कि बड़ों की आज्ञा का पालन करना सीखो, उसमें मीन मेख निकालना नहीं। वे अपनी किशोरावस्था में अपनी आयु के बच्चों के जैसे ही सामान्य थे, लेकिन हर ऐसी नादानी के बाद वे स्वयं से वादा करते थे कि फिर कभी ऐसा नहीं करूंगा और अपने वादे पर अटल रहते थे। उन्होंने सच्चाई और बलिदान के प्रतीक प्रहलाद और हरिश्चंद्र जैसे पौराणिक हिंदू नायकों को अपने आदर्श के रूप में अपनाया। गांधी जी जब केवल तेरह वर्ष के थे और स्कूल में पढ़ते थे, उसी वक्त पोरबंदर के एक व्यापारी की पुत्री कस्तूरबा से उनका विवाह कर दिया गया। कस्तूरबा मोहनदास से छह महीने बड़ी थी। कस्तूरबा और गांधी जी के पिता मित्र थे, इसलिए उन्होंने अपनी दोस्ती को रिश्तेदारी में बदल लिया। आइए बात करते हैं गांधी जी के युवा जीवन। अठारह सौ सतासी में महात्मा गांधी ने जैसे तैसे मैट्रिक की परीक्षा पास की और गुजरात में ही है भावनगर, भावनगर स्थित सामलदास कॉलेज में दाखिला ले लिया। अब अचानक से गुजराती से अंग्रेजी भाषा में जाने से उन्हें लेक्चर्स को समझने में दिक्कत होने लगी। अब इस बीच उनके परिवार में उनके भविष्य को लेकर चर्चा चल रही थी। अगर निर्णय केवल मोहनदास पर छोड़ा जाता, केवल गांधी जी पर छोड़ा जाता, तो वे तो डॉक्टर बनना चाहते थे, लेकिन वैष्णव परिवार में चीरफाड़ की इजाजत नहीं थी। उनका परिवार वैष्णव मत को मानने वाला था और साथ ही यह भी स्पष्ट था कि यदि उन्हें गुजरात के किसी राजघराने में उच्च पद प्राप्त करने की, परिवार में जो परंपरा पहले से ही चली आ रही है उस परंपरा को निभाना है, तो उन्हें बैरिस्टर बनना पड़ेगा। यदि वो चाहते हैं कि गुजरात के किसी राजघराने में एक उच्च पद पा जाएं तो फिर उन्हें बैरिस्टर बनना पड़ेगा और ऐसे में गांधी जी को फिर इंग्लैंड जाना पड़ा। वैसे भी गांधी जी का मन उनके सामलदास कॉलेज में कुछ खास नहीं लग रहा था, इसलिए उन्होंने इस प्रस्ताव को बड़े आसानी से, बड़ी ही सहजता से स्वीकार कर लिया। जब गांधी जी ने अपनी माता पुतलीबाई से विदेश जाने की अनुमति मांगी तो उनकी मां ने अनुमति प्रदान नहीं की, क्योंकि मां को शंका थी कि यह विदेश जाकर मांस आदि को खाने ना लग जाए। तो फिर हुआ यह कि उस समय एक जैन मुनि थे बेचरगी स्वामी, उनके सामने फिर गांधी जी ने तीन प्रतिज्ञाएं की कि वो मांस को त्याग देंगे, मदिरा को भी त्याग देंगे और पर स्त्री सेवन को भी त्याग देंगे। ये तीन प्रतिज्ञाएं की और इन प्रतिज्ञाओं को करने के बाद फिर मां ने उनको विदेश जाने की अनुमति दे दी। अठारह सौ अट्ठासी में वे लंदन पहुंच गए और वहां पहुंचने के दस दिन बाद वे लंदन के कानून महाविद्यालय इनर टेम्पल में दाखिल हुए। और फिर गांधी जी ने अठारह सौ इक्यानवे में अपनी वकालत की शिक्षा पूरी की, लेकिन फिर उसके बाद उन्हें किसी कारणवश एक केस के सिलसिले में दक्षिण अफ्रीका जाना पड़ा। एक अब्दुल्ला नाम के व्यक्ति थे, उनका एक केस था, उस सिलसिले में उन्हें दक्षिण अफ्रीका जाना पड़ा। अठारह सौ तिरानवे में एक साल के कॉन्ट्रैक्ट पर वे दक्षिण अफ्रीका चले गए और वहां जाकर उन्होंने रंग के चलते हो रहे भेदभाव को महसूस किया। जब वो दक्षिण अफ्रीका पहुंचे तो उन्होंने देखा कि यहाँ तो रंग के आधार पर भेदभाव होता है और फिर उसके खिलाफ अपनी आवाज उठाने लगे। अब वहां दक्षिण अफ्रीका में ना गोरे काले लोगों पर जुल्म करते रहे और उनके साथ दुर्व्यवहार करते थे। तो इसी तरह फिर जन्म हुआ सत्याग्रह का। और ये सत्याग्रह होता ही किस प्रकार है, जो कष्ट पहुंचाने के बजाय उन्हें झेलने, बिना द्वेष के प्रतिरोध करने और बिना हिंसा किए लड़ाई लड़ने की एक ये नई तकनीक थी। 7 जून अठारह सौ तिरानवे को महात्मा गांधी ने सविनय अवज्ञा का पहली बार इस्तेमाल किया। वह उन दिनों दक्षिण अफ्रीका के नटाल स्टेट में रहते थे, नटाल प्रांत में रहते थे। एक दिन वे किसी काम से दक्षिण अफ्रीका में एक ट्रेन के फर्स्ट क्लास के डिब्बे में सफर कर रहे थे, प्रथम श्रेणी के डिब्बे में जा रहे थे। अब उनके पास प्रथम श्रेणी का फर्स्ट क्लास का एक वैलिड टिकट भी था, वैलिड टिकट भी था, लेकिन काला होने के कारण उन्हें साउथ अफ्रीका के पीटर मैरिट्सबर्ग स्टेशन पर ट्रेन से फेंक दिया गया। दक्षिण अफ्रीका में इसके अलावा भी उन्होंने कई अन्य कठिनाइयों का सामना किया। अफ्रीका में कई होटलों को उनके लिए वर्जित कर दिया गया, उनका प्रवेश वहां पर बंद कर दिया गया। तो बहुत सारी कठिनाइयां उन्होंने झेली, लेकिन वहां पर भी उन्होंने लगातार अपना संघर्ष जारी रखा। फिर उसके बाद होती है उनकी दक्षिण अफ्रीका से वापसी। भारत वापस लौटने के बाद उन्होंने अगले चार वर्षों तक भारतीय स्थिति का अध्ययन किया कि भारत में क्या क्या परिस्थितियां चल रही हैं, उसको ध्यान से उन्होंने समझा तथा वह समय उन लोगों को तैयार करने में बिताया जो सत्याग्रह के द्वारा भारत में प्रचलित सामाजिक और राजनीतिक बुराइयों को हटाने में उनका साथ दे सकें। और फिर उन्होंने अंग्रेजी हुकूमत की तानाशाही का जवाब देने के लिए अपने समाज को एकजुट करने के बारे में सोचा। और फिर इसी चरण में आता है चंपारण का किसान आंदोलन, जो हुआ उन्नीस सौ सत्रह में। देखिए, बिहार के चंपारण में किसानों का आंदोलन हुआ जिसकी गूंज पूरे भारत में हुई। इस आंदोलन का महत्व इसलिए भी अधिक है क्योंकि यहीं से तो महात्मा गांधी जी को भारतीय राजनीति में सक्रिय रूप से प्रवेश मिलता है। ये चंपारण का किसान आंदोलन ही वो घटना है जहां से इंडियन पॉलिटिक्स में महात्मा गांधी जी एक्टिव हो जाते हैं। और इस सत्याग्रह की शुरुआत भी कहां से होती है? बिहार के चंपारण से ही होती है। अब ये बिहार के चंपारण के किसान आंदोलन की कहानी क्या है, इसको जानते हैं। देखिए, चंपारण जिले में नील की खेती की प्रथा थी, वहां पर इंडिगो की फार्मिंग होती थी। अब हुआ क्या कि इस क्षेत्र में जो बागान मालिकों को जमीन की ठेकेदारी अंग्रेजों द्वारा दे दी गई। अंग्रेजों ने बागान मालिकों को जमीन की ठेकेदारी दे दी और इन बागान मालिकों ने तीन कठिया प्रणाली लागू कर दी जो अंग्रेजों द्वारा लाई गई थी। अब ये तीन कठिया प्रणाली क्या थी, इसको समझ लीजिए। देखिए, तीन कठिया प्रणाली के अनुसार हर किसान को अपनी खेती के लायक जमीन के पंद्रह परसेंट भाग में नील की खेती करनी ही पड़ती थी, ये उसके लिए कंपलसरी थी। अब दरअसल नील जो था, इसको हम इंग्लिश में इंडिगो भी कहते हैं, वो एक नकदी फसल थी, यानी कैश क्रॉप थी, यानी नील बेचो और तुरंत पैसा लो। जैसे हमारे पश्चिमी उत्तर प्रदेश में गन्ने की फसल है, एक नकदी फसल है, मिल पर गन्ना डालते हैं, मिल पेमेंट करता है, पैसा मिलता है। कहने का मतलब नकदी अर्थात जिसको बेचने से अच्छी खासी आमदनी होती थी। परंतु किसान खुद के उगाए नील को बाहर नहीं बेच सकते थे, उन्हें बाजार मूल्य से कम कीमत पर बागान मालिकों को बेचना पड़ता था। और ये बागान मालिक वही हैं जिनको अंग्रेजों ने ठेकेदारी दे दी थी कि भाई तुम देखो, संभालो। और ये एक तरह से किसानों पर अत्याचार था, उनका आर्थिक शोषण था। और ऊपर से नील की जो खेती होती थी वो खेत की उपजाऊपन को भी कम करती थी, उसकी उर्वरता को भी कम कर देती थी। नील की खेती करने से खेत की जो उर्वरता थी, जो फर्टिलिटी थी, वो कम होती थी। और इन्होंने नील की खेती करना कंपलसरी कर रखा था। तो फिर हुआ कुछ यूं कि उन्नीस सौ ईस्वी के बाद जब लोग नील की खपत कम करने लगे, लोगों ने नील का प्रयोग करना कम शुरू कर दिया, लोगों ने नील को कम प्रयोग करना शुरू कर दिया, तो फिर नील का दाम बाजार में गिरने लगा। अब हुआ इससे ये कि बागान मालिकों को घाटे का सामना करना पड़ा, मगर इस घाटे की भरपाई अंग्रेजों के इशारों पर बागान मालिक उल्टे किसानों से ही करने लगे। किसानों पर नए नए टैक्स आरोपित किए जाने लगे। अब यदि कोई किसान नील की खेती नहीं करना चाहता था तो उसे अपने मालिक को एक बड़ी राशि तवान, ये टैक्स का नाम है, तवान के रूप में देनी पड़ती थी। और इसके अलावा उनसे बेगार, बेगार कहते हैं फोर्स लेबर विदाउट पेमेंट, अर्थात बिना पैसे दिए बंधुआ मजदूरी करवा लेना, जबरदस्ती काम करवाना। इस प्रकार चंपारण में खेती करने वाले किसानों की स्थिति अत्यधिक दयनीय हो गई, बहुत बेकार हो गई। नील की खेती के दौरान हो रहे अत्याचारों के विरुद्ध चंपारण में किसानों ने हर बार विरोध प्रकट किया। बिहार के मोतिहारी और बेतिया से सटे हुए इलाकों में किसानों ने पहली बार बड़े पैमाने पर आंदोलन का सहारा लिया। इस आंदोलन के दौरान हिंसा भी हुई, लेकिन ब्रिटिश सरकार और नील मालिकों पर इसका कोई प्रभाव नहीं पड़ा। वो आंदोलन करते रहे, लेकिन उन पर कोई प्रभाव नहीं। किसानों पर आंदोलन करने के लिए मुकदमे चलाए गए, अनेक किसानों को जेल में डाल दिया गया, लेकिन किसानों ने हिम्मत नहीं हारी, वे अंत तक संघर्ष करते रहे। और इस आंदोलन में किसानों की सहायता कुछ संपन्न किसानों और कुछ कांग्रेसी कार्यकर्ताओं ने भी की। इस आंदोलन में उन किसानों ने सहायता की जो संपन्न थे, जिनका काम ठीक ठाक। फिर उन्नीस सौ सत्रह ईस्वी में गांधी जी चंपारण आए और डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद और अन्य महत्वपूर्ण नेताओं के सहयोग से, जिनमें जेबी कृपलानी भी थे, उनके सहयोग से चंपारण की दयनीय स्थिति का जायजा। बड़ी संख्या में किसान बागान मालिकों के अत्याचारों की शिकायत लेकर गांधी जी की शरण में पहुंचे। गांधी जी ने किसानों को अहिंसात्मक यानी बिना हिंसा के और असहयोगात्मक रवैया अपनाने का आग्रह किया। इससे किसानों में उत्साह का नया संचार हुआ और उनके बीच एकता बढ़ी। सरकार गांधी जी की लोकप्रियता को देखकर चिंतित हो उठी। उन्हें जबरन गिरफ्तार कर लिया गया और बिना सरपाओं के आधार पर उन पर मुकदमा चलाया जाने लगा, लेकिन गांधी जी को शीघ्र ही छोड़ दिया गया। किसानों की शिकायतों की जांच के लिए सरकार ने एक कमेटी बनाई। इस कमेटी में गांधी जी को भी एक सदस्य के रूप में रखा गया। और फिर इसके बाद जो वो तीन कठिया प्रणाली थी जिसमें उपजाऊ जमीन के पंद्रह परसेंट हिस्से पर नील की खेती करनी कंपलसरी थी, उसको खत्म कर दिया गया। किसानों को इससे बहुत बड़ी राहत मिली और किसानों में एक नई चेतना जगी और वे भी राष्ट्रीय आंदोलन के लिए, नेशनल मूवमेंट के लिए अपना समर्थन देने लगे। इसके बाद आता है खेड़ा सत्याग्रह। यह भी एक किसान आंदोलन था जो उन्नीस सौ अठारह में हुआ। खेड़ा एक जगह का नाम है जो गुजरात में है और चंपारण के किसान आंदोलन के बाद खेड़ा गुजरात में भी उन्नीस सौ अठारह में एक किसान आंदोलन हुआ। चंपारण के बाद गांधी जी ने खेड़ा के किसानों की ओर ध्यान दिया। उन्होंने किसानों को एकत्रित किया, इकट्ठा किया और सरकारी कार्रवाइयों के खिलाफ सत्याग्रह करने के लिए उकसाया। किसानों ने भी गांधी जी का भरपूर साथ दिया और किसानों ने लगान देना बंद कर दिया। जो किसान लगान देने लायक थे उन्होंने भी लगान देना बंद कर दिया। इसके बाद फिर अंग्रेज सरकार सख्ती से पेश आई और कुर्की की धमकियां दी कि इनकी संपत्ति कुर्क कर लीजिए, लेकिन फिर उससे भी किसान नहीं डरे। इस आंदोलन में बड़ी संख्या में किसानों ने भाग लिया, अनेक किसानों को जेल में डाल दिया गया। फिर जून उन्नीस सौ अठारह ईस्वी तक खेड़ा का यह किसान आंदोलन एक व्यापक रूप ले चुका, एक बड़ा रूप ले चुका था। किसानों के इस गुस्से और निडर भाव को देखते हुए सरकार को उनके सामने झुकना पड़ा और अंत में सरकार ने किसानों को लगान में छूट देने का वादा किया। अब ध्यान देने वाली बात यह है कि इसी आंदोलन के दौरान सरदार वल्लभ भाई पटेल गांधी जी के संपर्क में आए और फिर बाद में तो वो गांधी जी के पक्के अनुयायी बन गए। इसके बाद आता है असहयोग आंदोलन, जिसकी अवधि है उन्नीस सौ बीस से उन्नीस सौ बाईस। प्रथम विश्व युद्ध के बाद, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के बाद, जो कि उन्नीस सौ चौदह से लेकर उन्नीस सौ अठारह तक चला, महात्मा गांधी ने भारतीय राजनीति में प्रवेश किया और अब कांग्रेस की बागडोर उनके हाथों में आ गई। महात्मा गांधी के नेतृत्व में कांग्रेस ने एक नई दिशा ग्रहण कर ली। राजनीति में प्रवेश के पहले महात्मा गांधी दक्षिण अफ्रीका में सत्य, अहिंसा और सत्याग्रह का प्रयोग ऑलरेडी कर चुके थे। और जैसा कि मैंने बताया कि जब दक्षिण अफ्रीका से गांधी जी भारत लौटे थे तो उस समय फर्स्ट वर्ल्ड वॉर भी चल रहा था, तो गांधी जी ने फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में अंग्रेजों को समर्थन दिया था। उनकी सेवाओं के बदले ब्रिटिश सरकार ने उन्हें उन्नीस सौ पंद्रह ईस्वी में केसर हिंद की उपाधि भी दी थी। उस समय तो गांधी जी ने भारत के युवाओं से आह्वान किया था कि वो फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में साथ दें अंग्रेजों का, क्योंकि उनको उम्मीद थी कि इसके बदले अंग्रेज भारतीय नागरिकों को कुछ राहत जरूर देंगे, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। उसके बाद फिर गांधी जी ने असहयोग आंदोलन शुरू किया।
तो गांधी जी के असहयोग आंदोलन शुरू करने के पीछे सबसे प्रमुख कारण था अंग्रेज सरकार की अस्पष्ट नीतियां। सरकार के सुधारों से जनता असंतुष्ट थी, चारों तरफ आर्थिक संकट छाया हुआ था और महामारी और अकाल फैला हुआ था। ऐसे समय में अंग्रेज सरकार एक एक्ट ले आई 1919, जिसका नाम था रोलेट एक्ट, जो कि भारतीयों की नजर में था एक काला कानून। रोलेट कमेटी की रिपोर्ट के विरुद्ध हर जगह विरोध हो रहे थे और इस एक्ट के विरोध में पूरे देश में हड़ताल करने का निश्चय किया गया। जब भारतीय विधानसभा में उस विधेयक पर चर्चा हो रही थी, गांधी जी वहां दर्शक के रूप में उपस्थित थे। सरकार के दमन के खिलाफ विरोध प्रकट करने के लिए अमृतसर में जलियांवाला बाग में एक सभा आयोजित की गई और इस सभा को रोकने का जो जिम्मा दिया गया था वो दिया गया था जनरल डायर को। लेकिन जनरल डायर को सभा को रोकने का कोई उपाय नहीं सूझा। वो सभा के शुरू होते ही वहां पहुंच गया और उसने अपने साथ हथियारबंद सेना की टुकड़ी और गाड़ियां ली और बिना चेतावनी दिए आदेश दे दिया कि तब तक गोली चलाओ जब तक गोला बारूद खत्म ना हो जाए। सारे देशभक्त लोगों के विरोध के बावजूद भी यह विधेयक कानून के रूप में पास कर दिया गया और सैकड़ों पुरुष, स्त्री और बच्चे भून डाले गए। तो पंजाब के इस जलियांवाला बाग में पंजाब के लोगों का कष्ट देखकर गांधी जी बहुत विचलित हो गए। तब गांधी जी ने लोगों को सलाह दी कि वे हर तरह से सरकार से असहयोग करें, अर्थात किसी भी प्रकार से सरकार का सहयोग ना करें। उन्होंने लोगों से कहा कि वे ब्रिटिश सरकार द्वारा दिए जाने वाले खिताब स्वीकार नहीं करें। यदि किसी भी भारतीय नागरिक को ब्रिटिश सरकार कोई भी खिताब देती है, कोई भी उपाधि देती है, उसको स्वीकार ना करें और जो पहले स्वीकार कर चुके हैं वे उन्हें लौटा दें। और इसी क्रम में उन्होंने स्वयं कैसर हिंद नाम का स्वर्ण पदक भी लौटा दिया था। इसके बाद पूरे भारत में 1920 में असहयोग आंदोलन की शुरुआत हो गई। इसके अंतर्गत उपाधियों तथा अनैतिक पदों का परित्याग होना शुरू हो गया। भारत के लोगों ने अंग्रेजों द्वारा दी गई उपाधियों का त्याग करना शुरू कर दिया। इसके अलावा स्कूल, कॉलेज तथा सरकारी अदालतों का बहिष्कार होने लगा, विदेशी वस्तु का परित्याग होने लगा और स्वदेशी वस्तु के व्यवहार का कार्यक्रम बनाया गया कि अब हम स्वदेशी वस्तु यूज किया करेंगे। चितरंजन दास, मोतीलाल नेहरू, एम आर जयकर, सरदार वल्लभ भाई पटेल और अन्य लोगों ने वकालत छोड़ दी। ये सभी वकील हुआ करते थे, इन्होंने वकालत छोड़ दी। विदेशी कपड़ों का बहिष्कार किया गया और कई जगहों पर विदेशी कपड़ों की होली जलाई गई। 1921 में गांधी जी ने स्वयंसेवकों से जेल भरने का आह्वान किया। 1921 में गांधी जी ने आह्वान किया वॉलंटियर से कि चलो जेल भरेंगे। फिर 1922 में गांधी जी को छोड़कर चितरंजन दास सहित सभी प्रमुख नेताओं को गिरफ्तार कर लिया गया। असहयोग आंदोलन पूरे चरम पर ही था, तभी 5 फरवरी 1922 को गोरखपुर के निकट चोरा चोरी नामक स्थान पर आंदोलनकारियों ने एक थानेदार और 21 सिपाहियों को जलाकर मार डाला। अब ये असहयोग आंदोलन एक हिंसात्मक रूप धारण करने लगा। अब इससे गांधी जी बहुत विचलित हो उठे। उन्हें लगा कि लोग निश्चित ही अभी तक सत्याग्रह के लिए तैयार नहीं हुए हैं। तब गांधी जी ने इस असहयोग आंदोलन को स्थगित करने की घोषणा की, जिससे बहुत से नेता गांधी जी से रुष्ट भी हुए। इसके बाद आता है सविनय अवज्ञा आंदोलन और दांडी मार्च 1930। असहयोग आंदोलन के बाद भी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का संघर्ष चलता रहा और 1930 ईस्वी तक कांग्रेस ने भारत की स्वतंत्रता के लिए सरकार से कई मांगे की, लेकिन कांग्रेस की सभी मांगे सरकार द्वारा ठुकरा दी जाती। जनता के मन में यह बात घर कर गई कि सरकार को कुछ करने के लिए मजबूर किया ही जाना चाहिए। फिर अंततः 1930 में कांग्रेस की कार्यकारिणी ने महात्मा गांधी को सविनय अवज्ञा आंदोलन चलाने का अधिकार प्रदान किया। सविनय अवज्ञा आंदोलन यानी सिविल डिसओबीडियंस मूवमेंट की शुरुआत नमक कानून के उल्लंघन से हुई। उन्होंने समुद्र तट के एक गांव दांडी, जो गुजरात में है, वहां जाकर नमक कानून को तोड़ा और सारा देश जाग उठा। हर आदमी गांधी जी के नेतृत्व की राह देख रहा था। मार्च 1930 से महात्मा गांधी के नेतृत्व में राष्ट्रीय आंदोलन ने एक नई दिशा अख्तियार की, एक नई दिशा पकड़ी, जिसकी शुरुआत सविनय अवज्ञा आंदोलन और दांडी मार्च से हुई। इस प्रकार एक महान आंदोलन प्रारंभ हुआ जिसकी प्रतिक्रिया के रूप में सरकार का दमन चक्र भी तेजी से चला। भाई एक महान आंदोलन हुआ तो सरकार को भी प्रतिक्रिया करनी थी, सरकार को भी रिएक्ट करना था, तो इस आंदोलन के रिएक्शन में सरकार ने भी दमन करना शुरू कर दिया लोगों का। सरकार ने नमक पर एक आबकारी कर यानी एक कस्टम ड्यूटी लगा दी थी, जिससे उसके खजाने में बहुत अधिक बढ़ोतरी होने लगी। और तो और सरकार के पास नमक बनाने का एकाधिकार भी था। नमक पर भी मोनोपोली सरकार ने ही कर ली थी कि सरकार ही बनवाएगी नमक और लोग नहीं बना सकते। गांधी जी का उद्देश्य था कि नमक कर यानी नमक टैक्स पर जोरदार वार करना और इस अनावश्यक कानून को ध्वस्त कर देना। 2 मार्च 1930 को गांधी जी ने नए वायसराय लॉर्ड इरविन को ब्रिटिश राज में भारत की बुरी दशा के बारे में एक लंबा पत्र भी लिखा, पर उन्हें इस पत्र का कोई जवाब नहीं मिला। गांधी जी के नमक सत्याग्रह से सारा भारत आंदोलित हो उठा। 12 मार्च 1930 को सुबह साढ़े छह बजे हजारों लोगों ने देखा कि गांधी जी आश्रम के 78 स्वयंसेवकों सहित दांडी यात्रा पर निकल पड़े हैं। दांडी उनके आश्रम से 241 मील दूर समुद्र किनारे बसा एक गांव है। गांधी जी ने सब देशवासियों को छूट दे दी कि वे अवैध रूप से नमक बनाएं। वे चाहते थे कि जनता खुलेआम नमक कानून तोड़े और पुलिस कार्रवाई के सामने बिना हिंसा के विरोध प्रकट करे। लेकिन इस बात पर लोगों के ऊपर अंग्रेजों ने लाठियां बरसाई और स्वयंसेवकों में से 2 मारे गए और 320 घायल हुए। गांधी जी को गिरफ्तार कर लिया गया। वे पुणे की यरवदा जेल में शांतिपूर्वक बैठे हुए थे और सारे देश में सविनय अवज्ञा के कारण ब्रिटिश सरकार की नाकों में दम था और जेलों में तो बाढ़ सी आ गई। इस आंदोलन की एक प्रमुख विशेषता महिलाओं की भागीदारी भी थी। हजारों महिलाओं ने घरों से बाहर निकलकर आंदोलन में सक्रिय सहयोग दिया। लेकिन आपको यहाँ एक बात पता होना चाहिए कि मुस्लिम लीग को छोड़कर भारत के सभी दलों और सभी वर्गों ने इस आंदोलन का साथ दिया। और अब सरकार भी गांधी जी और कांग्रेस के महत्व को समझने लगी। अब सरकार समझ गई कि आंदोलन को केवल ताकत के बल पर नहीं दबाया जा सकता। अब अंग्रेज सरकार संवैधानिक सुधारों की बात को सोचने लगी और इसी उद्देश्य से लंदन में हुआ पहला राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस, पहला प्रथम गोलमेज सम्मेलन। किंतु कांग्रेस के बहिष्कार के चलते वो असफल हो गया। लेकिन फिर विवश होकर सरकार को गांधी जी के साथ समझौता वार्ता करनी पड़ी और इस समझौता वार्ता को ही हम जानते हैं गांधी इरविन पैक्ट के नाम से। 1931 को गांधी इरविन समझौते में यह तय हुआ कि सत्याग्रह को बंद कर दिया जाएगा और इसके बदले सभी राजनीतिक कैदी छोड़ दिए जाएंगे और फिर कांग्रेस गोलमेज सम्मेलन में भाग लेगी। तो द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में भाग लेने के लिए कांग्रेस के एकमात्र प्रतिनिधि के रूप में गांधी जी लंदन गए थे। वहां उन्होंने भारत के लिए पूर्ण स्वतंत्रता की मांग की, जिसे ब्रिटिश सरकार के द्वारा स्वीकार नहीं किया गया। इससे गांधी जी बहुत दुखी हुए और वे विक्षुब्ध होकर भारत लौटे। भारत लौटकर गांधी जी ने देखा कि सरकार तो दमन करने पर तुली हुई है, तो यहां आकर उन्होंने अपने सविनय अवज्ञा आंदोलन को और तेज कर दिया। सरकार ने गांधी जी को गिरफ्तार कर लिया और सरकार की कठोर दमन नीति के बावजूद आंदोलन चलता रहा। सरकार ने हिंदू और मुसलमानों के बीच फूट डालने और निम्न हिंदू जातियों को भी हिंदुओं के विरुद्ध भड़काने का प्रयास। फिर उसके बाद आता है भारत छोड़ो आंदोलन 1942। भारत छोड़ो आंदोलन अंग्रेजी हुकूमत के खिलाफ काफी प्रभावशाली साबित और शासन की नींद उड़ गई। भारत छोड़ो आंदोलन का प्रभाव देशवासियों पर काफी गहरा पड़ा। महात्मा गांधी ने इस आंदोलन के दौरान करो या मरो का नारा दिया। करो या मरो के नारे ने लोगों को इस प्रकार प्रभावित किया कि अंग्रेजों को भारत छोड़कर जाने के लिए मजबूर होना पड़ा और, और आंदोलन की शुरुआत करते हुए गांधी जी ने कहा कि अंग्रेजों को अब तुरंत भारत छोड़कर चले जाना चाहिए। भारत छोड़ो आंदोलन यानी क्विट इंडिया मूवमेंट की शुरुआत के अगले ही दिन अंग्रेजी सरकार ने सैकड़ों लोगों को गिरफ्तार किया है। यहाँ पर दिन छूट गया है, इसमें गांधी जी भी शामिल थे। इस दौरान कई लोग मारे गए। भारत छोड़ो आंदोलन की जरूरत इसलिए पड़ी थी क्योंकि अंग्रेजों ने बिना मर्जी के भारत को सेकंड वर्ल्ड वॉर में धकेल दिया था और सेकंड वर्ल्ड वॉर में भारत के हजारों से अनेक शहीद हो गए थे और यही भारत छोड़ो आंदोलन शुरू करने का सबसे बड़ा कारण था। अब अंग्रेज गांधी जी को गिरफ्तार तो करते थे, लेकिन बाद में फिर उनको छोड़ना भी पड़ता था। गांधी जी के नेतृत्व में शुरू हुए भारत छोड़ो आंदोलन की खासियत यह थी कि इसमें पूरे देश के लोग शामिल हुए थे। इससे पहले जितने भी आंदोलन हुए उसमें पूरे देश के लोग शामिल नहीं थे। इससे हुआ यह कि अंग्रेजी शासन की जड़ें हिल गई। महात्मा गांधी ने ग्वालियर टैंक मैदान से करो या मरो का नारा दिया, जिससे पूरा देश एकजुट होकर अंग्रेजों के खिलाफ खड़ा हो गया और बाद में ग्वालियर टैंक मैदान को अगस्त क्रांति मैदान का नाम दिया गया। भारत छोड़ो आंदोलन को अगस्त क्रांति के नाम से भी जाना जाता है और इस आंदोलन की शुरुआत 8 अगस्त को हुई थी, लेकिन आमतौर पर लोगों का यह मानना है कि इसकी शुरुआत हुई थी 9 अगस्त को। इसीलिए भारत छोड़ो आंदोलन को हम अगस्त क्रांति के नाम से भी जानते हैं। और इस आंदोलन के दौरान 14,000 से अधिक लोगों को जेल में डाल दिया गया था। फिर इसके बाद स्वतंत्रता का संघर्ष चलता रहा। सेकंड वर्ल्ड वॉर का भी बहुत प्रभाव पड़ा अंग्रेजों पर, उनकी स्थिति काफी कमजोर हो गई सेकंड वर्ल्ड वॉर की वजह से। और भी बहुत से कारण बने जिसकी वजह से अंग्रेजों को भारतीयों की मांगे माननी पड़ी और फिर संविधान सभा का गठन हो गया और संविधान सभा ने भारत के संविधान का निर्माण का कार्य आरंभ कर दिया और, और 1947 आते आते भारत को स्वतंत्रता मिल गई। अब आ गया है गांधी जी की हत्या। 30 जनवरी 1948 की शाम नाथूराम विनायक गोडसे ने बेहद करीब से 3 गोली दागकर महात्मा गांधी जी की हत्या कर दी। जिस वक्त यह हत्या हुई उस वक्त गांधी जी देश की राजधानी दिल्ली में एक प्रार्थना सभा के लिए निकले थे। तो कुल मिलाकर इस तरह से आपको एक संक्षिप्त लेख लिखना है और आप चाहें तो इसके अलावा राजा राममोहन राय और लाला लाजपत राय के ऊपर भी लेख को तैयार कर सकते हैं। आइए अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला क्वेश्चन किस प्रकार से आएगा। इसमें जो क्वेश्चन नंबर 2 आएगा उसमें आपको किसी एक टॉपिक पर ऐसे लिखने के लिए बोलेगा, सारगर्भित निबंध लिखने के लिए, और यह टॉपिक रहेगा 30 मार्क्स का, 30 नंबर का। अब पिछले दो वर्षों में 2022 और 23 में जिन टॉपिक के ऊपर निबंध लिखवाया गया है वो कुछ इस प्रकार से हैं। नई शिक्षा नीति 2020, महिला सशक्तिकरण, पर्यावरण प्रदूषण, नारी और विज्ञापन, मीडिया और समाज और आजादी के 75 वर्ष। आपको इस तरह से एक प्रश्न दिया जाएगा और उसके नीचे आपके सामने 4 विकल्प मौजूद रहेंगे और उन 4 में से किसी एक पर आपको निबंध लिखना है। 30 नंबर का ये क्वेश्चन है। अब ये जो नई शिक्षा नीति है ये 2022 में भी आया है क्वेश्चन और ये 2023 में भी आया है। अब इसमें आपको जो सबसे आसान लग रहा होगा वो पर्यावरण प्रदूषण लग रहा होगा, तो आप चाहे तो इसको तैयार कर सकते हैं, लेकिन नई शिक्षा नीति को भी आप जरूर देख लीजिएगा, क्या पता इस बार भी आ जाए ये प्रश्न। ये जो आप 5 टॉपिक देख रहे हैं ये पांचों वो टॉपिक हैं जो 2022 और 23 में आए हैं, जिसमें से नई शिक्षा नीति ये रिपीट भी हुआ है दोनों बार, तो इस पर आपको निबंध तैयार कर लेना है। और मैं ऐसी आशा करता हूं कि आप इस पर निबंध तैयार कर लेंगे। ये क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है, इसका मार्जिन भी 30 नंबर का है, तो इसमें आप न्यू एजुकेशन पॉलिसी को तो जरूर देख ही लीजिएगा। इसमें जो तीसरा क्वेश्चन है वो है प्रारूपण से आप क्या समझते हैं और सरकारी प्रारूपण प्रस्तुत करने की विधि समझाइए अथवा प्रारूपण की परिभाषा स्पष्ट करते हुए अच्छे प्रारूप की विशेषताएं लिखिए। इस शब्द में आधा चय छूट गया है। अब ये जो प्रश्न है या तो आपको ये करना है या आपको ये करना है, और ये प्रश्न ऑलमोस्ट हर साल आता ही आता है। तो चलिए इस क्वेश्चन को हम समझते हैं कि प्रारूपण क्या है, सरकारी प्रारूपण किस तरह प्रस्तुत किया जाता है और अच्छे प्रारूपण की विशेषताएं क्या होती हैं। मैं इन तीनों को आपको एक जगह समाहित करके इस प्रश्न का उत्तर कराने का प्रयास करता हूं। देखिए सबसे पहले जानते हैं प्रारूपण किसे कहते हैं। देखिए हम लोगों को अपने सामान्य जीवन में जब किसी पत्र का उत्तर देना होता है तो हम उत्तर सीधा भेज देते हैं, सीधा सीधा एक पत्र लिखा और उसको भेज दिया। लेकिन सरकारी कार्यालय में पत्र भेजने से पहले संबंधित लिपिक यानी क्लर्क पहले पत्र का एक ड्राफ्ट तैयार करते हैं, पहले एक मसौदा तैयार करते हैं और फिर उस ड्राफ्ट को तैयार करके सक्षम अधिकारी के सामने प्रस्तुत करते हैं। सक्षम अधिकारी मतलब जिस भी अधिकारी को उनको रिपोर्ट करना है, जिस भी अधिकारी के प्रति वो उत्तरदायी हैं, उसके सामने प्रस्तुत करते हैं।
और उस मसौदे के स्वीकृत हो जाने के बाद ही वो पत्र तैयार होता है। और फिर जब वो सक्षम अधिकारी उसको एक्सेप्ट कर लेते हैं, उस पर सिग्नेचर कर देते हैं, तब वो पत्र बनता है। तो फिर प्रारूपण क्या हुआ? वो मसौदा तैयार करने की प्रक्रिया ही कहलाती है प्रारूपण। सक्षम अधिकारी के सामने पत्र का जो एक कच्चा प्रारूप पेश किया जाता है उसी को हम प्रारूपण कहते हैं। देखिए, आप सभी ये बात अच्छी प्रकार से जानते हैं कि सरकारी कार्यालय में पत्र के माध्यम से ही कार्रवाई होती है। सरकारी कार्यालय में जो काम होते हैं वो पत्र के माध्यम से ही होते हैं, वहां पर कागजी काम ही होते हैं। और प्रारूपण का मतलब होता है कि किसी भी पत्र के उत्तर में एक कच्चा रूप तैयार कर लेना। अर्थात किसी कार्यालय में जब कोई पत्र प्राप्त होता है तो उसका उत्तर देने के लिए जब कोई पत्र लिखा जाता है तो पत्र का एक कच्चा रूप तैयार कर लिया जाता है और फिर उस कच्चे रूप को अधिकारी के सामने प्रस्तुत किया जाता है। अब फिर अधिकारी के हाथ में वो उसमें कुछ संशोधन करवाएगा, कुछ बदलाव करवाएगा, तो वो बदलाव करना होता है। और फिर जब अधिकारी उस कच्चे प्रारूप को, उस कच्चे ड्राफ्ट को स्वीकार कर लेता है, उसकी स्वीकृति कर लेता है, तो उसके अनुमोदन के बाद वो बन जाता है फिर पत्र। मैं आशा करता हूं कि आपको प्रारूपण यानी ड्राफ्टिंग समझ में आ गया है। अब बात यह आती है कि प्रारूपण की आवश्यकता क्या है और प्रारूपण का महत्व क्या है। देखिए, प्रारूपण की आवश्यकता वैसे तो सरकारी कार्यालय में होती है, लेकिन विभिन्न व्यावसायिक संस्थानों में भी इसका अब कम महत्व नहीं है। सरकार के तो प्रत्येक स्तर के कार्यालय में प्रशासनिक इकाइयों के बीच में पत्र व्यवहार लगातार चलता रहता है। गवर्नमेंट की जितनी भी एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट्स हैं उनके बीच तो पत्र व्यवहार चलता ही रहता है, वहां तो काम ही कागजों से होता है, इसलिए वहां तो प्रारूपण की आवश्यकता पड़ती ही रहती है। अब बात यह कि प्रारूपण की आवश्यकता क्यों है। देखिए, प्रारूपण की आवश्यकता इसलिए पड़ती है क्योंकि प्रारूपण प्रस्तुत करने वाला और विवरण रखने वाला कर्मचारी, भाई प्रारूपण प्रस्तुत करने वाला और विवरण रखने वाला कर्मचारी कौन होता है? लिपिक होता है, क्लर्क होता है। तो वो अपने अधिकारी के प्रति उत्तरदायी होता है, वो रेस्पॉन्सिबल होता है अपने अधिकारी के प्रति, ना कि उस संस्था के प्रति जिसे पत्र भेजा जा रहा है। देखिए, जहां पर पत्र जाएगा वो उनके प्रति जवाबदेह नहीं है, वो तो केवल और केवल अपने अधिकारी के प्रति जवाबदेह है। जबकि अधिकारी जिस कार्यालय को पत्र भेजा जा रहा है और शासन की नीतियों के लिए सीधे उत्तरदायी होता है, क्योंकि जो पत्र जाएगा वो अधिकारी के साइन होकर जाएगा, अधिकारी के नाम से जाएगा, ना कि उस लिपिक या क्लर्क के नाम से जाएगा। क्लर्क का काम तो इतना है, पत्र की ड्राफ्टिंग तैयार करना, उसका एक कच्चा प्रारूप तैयार कर लेना और अधिकारी को दिखाना। अब अधिकारी को यदि उसमें कुछ गड़बड़ लगती है तो उसमें संशोधन कराएगा, बदलाव करवाएगा, और जब अधिकारी उस पत्र से संतुष्ट हो जाएगा तब जाके वो उस पर अपने सिग्नेचर करेगा। तो इसलिए जो लिपिक होता है, जो क्लर्क होता है, वो उस संस्था के प्रति उत्तरदायी नहीं होगा जहां पर वो पत्र भेजा जाना है, वो केवल और केवल अपने अधिकारी के प्रति उत्तरदायी होता है। और आप जानते हैं कि पत्र सक्षम अधिकारी स्वयं नहीं लिखते, बल्कि उसे अधीनस्थ कर्मचारी तैयार करते हैं, जो उनके सबऑर्डिनेट एम्प्लॉय होते हैं, जो उनके नीचे काम करने वाले कर्मचारी होते हैं, वो तैयार करते हैं। अधिकारी खुद पत्र थोड़ा ना लिखते हैं, लेकिन वो जो पत्र होता है वो सक्षम अधिकारी के नाम से या सक्षम अधिकारी के माध्यम से भेजा जाता है और उस पत्र पर उसी अधिकारी के हस्ताक्षर होते हैं। तो इसीलिए वो जो अधिकारी होता है वो जिस कार्यालय को पत्र भेजा जा रहा है या शासन की नीतियों के लिए सीधा उत्तरदायी होता है। उस पत्र की जिम्मेदारी पत्र प्रेषक की होती है, लिपिक की नहीं होती। पत्र भेजने वाले अधिकारी की होती है, लिपिक की नहीं। यही कारण है कि सरकारी कार्यालय में जो पत्र जाते हैं उन्हें पत्र का लेखक पत्र भेजने के लिए सक्षम अधिकारी को पहले दिखा लेता है और फिर संशोधन करने के बाद और उनकी स्वीकृति पाने के बाद ही इसे पत्र का रूप प्रदान करता है। इसलिए प्रारूपण पत्र का एक कच्चा रूप होता है। सरकारी कार्य प्रणाली के अंतर्गत कोई भी ऐसा क्षेत्र नहीं है, गवर्नमेंट ऑफिस में ऐसा कोई भी क्षेत्र नहीं है जहां प्रारूपण की आवश्यकता ना पड़ती हो, और बिना प्रारूप किए कोई भी पत्र अंतिम रूप प्राप्त नहीं कर सकता। अतः हम कह सकते हैं कि प्रारूपण पत्र का प्रारंभिक रूप है और जबकि पत्र अंतिम रूप है। अब प्रश्न पूछी गई थी कि अच्छे प्रारूपण की क्या विशेषताएं होती हैं, तो जानते हैं अच्छे प्रारूपण की विशेषताएं। देखिए, प्रारूपण एक कला है, इसे अभ्यास से, प्रैक्टिस से सीखा जा सकता है।
प्रारूपण में एक और जहां शासन की नीतियों को मजबूती से लिखा जाता है, वहीं जिसे पत्र लिखा जाता है उसकी संतुष्टि का भी ध्यान रखा जाता है। अच्छे प्रारूपण की कुछ विशेषताएं इस प्रकार से होती हैं। सबसे पहली विशेषता है सत्यता। प्रत्येक प्रारूपण में शुद्धता और वास्तविकता का होना जरूरी है। प्रारूप तथ्य पर, फैक्ट पर आधारित होता है, इसमें कल्पना का प्रवेश नहीं होता। अपनी इमेजिनेशन से, अपने हिसाब से कुछ भी नहीं लिखा जा सकता। तथ्यों की सत्यता, फैक्ट्स की सत्यता में छोटी सी भूल सरकार और संबंधित कर्मचारियों को कठिनाई में डाल सकती है। प्रारूपण की जो दूसरी विशेषता होती है वो होती है पूर्णता। प्रारूपण में पूर्णता होनी चाहिए, एक कंप्लीटनेस होनी चाहिए। उसमें सभी सूचनाओं, संदर्भ, निर्देश, पत्र क्रमांक, तिथि आदि ये सभी चीजें होनी चाहिए। और आजकल होता क्या है कि कार्यालय में प्रारूपण के छपे हुए प्रपत्र आते हैं, पहले से ही छपे हुए पैम्पलेट आते हैं, पहले से छपे हुए फॉर्म आते हैं, तो सामान्य तौर पर प्रारूपण उन्हीं पर तैयार करना चाहिए। अगली विशेषता है तथ्यपरक। प्रारूप स्पष्ट और संदेह रहित होना चाहिए। जो प्रारूप है वो स्पष्ट, क्लियर होना चाहिए और उसमें कोई भ्रम की स्थिति उत्पन्न नहीं होनी चाहिए। पूर्व टिप्पणियों, आदेशों अथवा उससे संबंधित पूर्व के पत्रों का पूरा विवरण होना चाहिए। यदि किसी पत्र का जवाब दिया जा रहा है और उस पत्र के जवाब देने के लिए प्रारूपण बन रहा है तो उसमें पहले से ही की गई टिप्पणियों को, आदेशों को और उनसे संबंधित पहले के पत्रों का पूरा विवरण भी उसमें होना चाहिए, जिससे प्रारूपण के विषय में जो स्थिति है वो स्पष्ट रहे। इसके अलावा जो अगली विशेषता है वो है संक्षिप्तता। प्रारूपण में जो भी बात कही जाए वह बहुत संक्षेप में हो, लिमिटेड वर्ड्स में हो। इसके लिए भाषा पर पकड़ मजबूत होनी चाहिए और लेखन विधि में भी पारंगत होना आवश्यक है। अनावश्यक विस्तार से, पत्र में बिना बात के बहुत सारे वर्ड्स यूज कर देने से, पत्र में बहुत सारी बातों को विस्तार से लिख देने से विषय उलझ जाता है और भ्रम की स्थिति बन जाती है। अगली विशेषता है शिष्टता। शिष्टाचार पत्र का एक आवश्यक गुण है। सरकारी पत्रों के द्वारा कभी-कभी मानसिक उत्पीड़न से संबंधित आदेश भी निर्गत होते हैं। अतः प्रत्येक स्थिति में ध्यान रखना चाहिए कि विषय चाहे जितना उलझन भरा या कष्ट देने वाला हो, बात को शिष्टतापूर्वक ही कहा जाए। तो हमने समझा प्रारूपण को, सरकारी प्रारूपण किस तरह से प्रस्तुत होता है और एक अच्छे प्रारूप की क्या-क्या विशेषताएं होनी चाहिए। आइए अगले प्रश्न में चलते हैं। अगला प्रश्न किस प्रकार से आता है। क्वेश्चन नंबर चार में आपसे लिखवाएगा पत्र। अब पिछले दो वर्षों में इन चार टॉपिक पर लेटर लिखवाया गया है, जहां समाचार पत्र में दुकान की नीलामी हेतु नीलामी सूचना लिखिए, पुस्तकालय में पुस्तकें मंगाने के लिए पुस्तक विक्रेता को पत्र लिखिए, मनी ऑर्डर गुम हो जाने पर पोस्ट मास्टर को शिकायत पत्र लिखिए और कॉलेज के वार्षिक समारोह का वर्णन करते हुए मित्र को पत्र लिखिए। इस क्वेश्चन नंबर चार में किसी एक टॉपिक पर पत्र लिखना होता है। यहां आपको चार टॉपिक दिख रहे हैं, परीक्षा में आपको केवल दो ही मिलेंगे। यहां तो मैंने दो हज़ार बाईस और तेईस के टॉपिक शामिल किए हैं आपको समझाने के लिए कि इन इन टॉपिक पर पत्र लिखवाया गया है। और मैं ऐसी आशा करता हूं कि पत्र लिखने में बहुत ज्यादा मुश्किल आपको नहीं होगी। हिंदी में पत्र लिखना है, आप आराम से लिख लेंगे, चाहे किसी भी विषय पर लिखवाए। प्रश्न नंबर पांच है, टिप्पण कितने प्रकार का होता है, किसी एक का उदाहरण लिखिए। या प्रश्न ऐसे आ सकता है, टिप्पण और प्रारूपण में क्या अंतर होता है, एक आदर्श टिप्पण कैसे लिखा जाता है। तो देखिए प्रारूपण तो मैं आपको समझा चुका हूं, अब ये भी हमने प्रारूपण को समझा है। आइए टिप्पण को समझते हैं। और एक बात का ध्यान रखिएगा, ये प्रारूपण और टिप्पण ये प्रश्न आते ही आते हैं इस परीक्षा में। तो चलिए टिप्पण समझते हैं, ये क्या होता है। देखिए सरकारी क्षेत्र में पत्र व्यवहार होता है, ये हम अच्छी तरह से जानते हैं। सरकारी क्षेत्र में जो काम होते हैं वो पत्र व्यवहार के माध्यम से ही होते हैं, उसी को हम पत्राचार कहते हैं। अब पत्राचार को करने के लिए अनेक तरीके अपनाए जाते हैं, इनमें से टिप्पण भी एक अत्यंत महत्वपूर्ण प्रकार है। टिप्पण को इंग्लिश में कहते हैं नोटिंग, प्रारूपण को ड्राफ्टिंग कहते हैं, इसको हम नोटिंग कहते हैं।
टिप्पण शब्द का सामान्य अर्थ है कि किसी मामले में राय या सहमति देना, लेकिन कार्यालय में इसका अर्थ होता है बाहर से आने वाले पत्रों पर कार्रवाई करने के उद्देश्य से फाइल पर लिखना। जब बाहर से कोई पत्र आता है और उसके ऊपर कार्रवाई करनी होती है तो उस पर जो टिप्पणी की जाती है उसी को हम टिप्पण कहते हैं। किसी भी सरकारी कार्यालय में टिप्पणी लेखन का विशेष महत्व होता है। इसके बिना कार्यालय का कोई भी काम पूरा नहीं होता। सरकारी कार्यालय में जो भी पत्र आते हैं उन पर आगे की कार्रवाई के लिए कर्मचारियों, लिपिकों और अधिकारियों द्वारा जो पंक्तियां लिखी जाती हैं उन्हें ही कार्यालय की शब्दावली में टिप्पण कहा जाता है। या दूसरे शब्दों में कहा जाए तो कार्यालय में किसी पत्र के प्राप्त होते ही उस पर कार्रवाई का एक सिलसिला शुरू हो जाता है जो उसके अंतिम रूप तक, निपटारे तक चलता रहता है। वो तब तक चलता रहता है जब तक उस पत्र का निपटारा ना हो जाए। तो ये कार्रवाई विभिन्न कर्मचारियों और अधिकारियों से होते हुए अंतिम निर्णय तक पहुंचती है। इसी प्रक्रिया को हम टिप्पण कार्य कहते हैं। देखिए, मान लीजिए कोई भी पत्र आया, उस पत्र में कुछ बात लिखी हुई है, अब उस पर कार्रवाई चलेगी तो वो किसी अधिकारी के पास पहुंचा, अब अधिकारी ने उस पर लिख दिया आगे की कार्रवाई करें। अब अधिकारी के बाद वो किसी और कर्मचारी के पास जाता है, या मान लीजिए अधिकारी से जो नीचे दर्जे का अधिकारी है उसके पास जाता है, उसने उसको देखा, अब वो उस पर अपनी टिप्पणी करेगा, वो संबंधित विभाग के कर्मचारी को आदेश करते हुए उस पर कुछ लिखेगा कि इस पर आगे की कार्रवाई की जाए। तो इस तरह एक सिलसिला चलता रहता है। तो ये जो पंक्तियां लिखी जा रही हैं इसी को हम टिप्पण कहते हैं। इस कार्य के प्रत्येक चरण में दिए गए सुझाव, संकेत, निर्देश, दर्ज की गए तथ्य, सूचनाएं आदि जो कर्मचारी और अधिकारी द्वारा लिखे जाते हैं उन्हीं को हम टिप्पण कहते हैं। आइए अब जानते हैं टिप्पण जरूरी क्यों होता है। देखिए, विभिन्न कार्यालय के कर्मचारी और अधिकारी टिप्पण के माध्यम से ही आपस में संवाद करते हैं। जो सरकारी कार्यालयों के कर्मचारी होते हैं ना, वो टिप्पण के माध्यम से ही कन्वर्सेशन करते हैं। अब अधिकारी उठ करके किसी कर्मचारी को बताने नहीं जाएगा कि ये काम करो, उसके पास जो पत्र आता है वो वहीं पर नोट कर देगा कि आगे की कार्रवाई करें, फिर वो पत्र या फाइल उस कर्मचारी के पास पहुंच जाएगी, वो उस पर आगे की कार्रवाई करना शुरू करेगा। तो जो कार्यालय के कर्मचारी होते हैं वो टिप्पण के माध्यम से संवाद करते हैं। देखिए, व्यक्तिगत जीवन में तो हम मौखिक बातचीत से काम चला लेते हैं, लेकिन प्रशासन तथा व्यवसाय में ऐसा संभव नहीं है। अब व्यक्तिगत जीवन में हम टिप्पण का यूज थोड़े ना करते हैं। अब यदि हमें घर में किसी से कोई काम करवाना है तो वहां हम टिप्पण का प्रयोग नहीं करेंगे। वहां हम किसी पत्र पर या किसी फाइल पर लिखकर यह नहीं बताएंगे कि घर की साफ सफाई की जाए और उसके नीचे हस्ताक्षर कर देंगे, ऐसा नहीं होता ना। व्यक्तिगत जीवन में ऐसा नहीं होता, लेकिन प्रशासन में और व्यवसाय में यह होता है। वहां टिप्पण के माध्यम से ही संवाद होता है। वहां कोई अधिकारी किसी कर्मचारी को मुंह से कहने नहीं जाएगा मौखिक रूप से। और कार्यालय में काम की मात्रा भी ज्यादा होती है और अधिकारी भी बदलते रहते हैं, इसलिए रिकॉर्ड रखने की भी आवश्यकता पड़ती है। अब मुख से कही हुई बात कहीं पता थोड़ा ना चलेगी क्या कहा था किसी अधिकारी ने, मुख से कही हुई बात का तो कोई रिकॉर्ड ही नहीं रहेगा। मान लीजिए किसी अधिकारी ने किसी कर्मचारी को कोई काम करने को कहा, अब क्या उस बात का कोई रिकॉर्ड है यदि वो लिखित रूप में नहीं है? और फिर अधिकारी बदलते भी रहते हैं, तो रिकॉर्ड रखने की तो आवश्यकता पड़ती है। इसलिए टिप्पण बहुत जरूरी होता है। किसी संस्था में या किसी कार्यालय में कोई निर्णय किन परिस्थितियों में या किस आधार पर लिया गया, इससे संबंधित क्या आदेश जारी किए गए, किस बात की मंजूरी दी गई, क्या शर्तें तय हुई, इन सब का रिकॉर्ड रखना जरूरी है। इसलिए टिप्पण लेखन का महत्व बहुत अधिक होता है। आइए अब जानते हैं टिप्पण के प्रकार। टिप्पण के अनेक रूप प्रचलित हैं जो उपयोगिता और आवश्यकता के अनुसार बदलते रहते हैं। जैसे सूक्ष्म टिप्पण यानी इसको हम इंग्लिश में शॉर्ट नोटिंग कहते हैं, सामान्य टिप्पण यानी सिंपल नोटिंग, संपूर्ण टिप्पण यानी फुल नोटिंग, अनुभागीय टिप्पण यानी सेक्शनल नोटिंग, नेमी टिप्पण यानी रूटीन नोटिंग, अनौपचारिक टिप्पण अनऑफिशियल नोटिंग और अनुषंगिक टिप्पणी यानी सब्सिडरी नोटिंग। अब आपसे प्रश्न में यह भी कहा था कि किसी एक टिप्पण के बारे में बताइए। तो देखिए, जो सूक्ष्म टिप्पण होता है वो ये होता है कि कार्यालय में कुछ ऐसे पत्र आते हैं जिनका उत्तर देना आवश्यक नहीं होता, जरूरी नहीं होता, तो ऐसे पत्रों को अधिकारी पढ़कर उसके नीचे संक्षिप्त में छोटे रूप में निर्देश लिख देते हैं। इन्हें हम सूक्ष्म टिप्पण या टीप कहते हैं। अब बात आती है कि सूक्ष्म टिप्पण में क्या क्या लिख दिया जाता है। तो सूक्ष्म टिप्पण में अवलोकनार्थ, सम्मति के लिए, कृपया मिलने दीजिए, देख लीजिए, देख लिया, स्वीकृत है आदि लिखकर पत्र को आगे भेज दिया जाता है। मान लीजिए किसी सरकारी कार्यालय में आप कोई एप्लीकेशन लेकर के चले गए तो अधिकारी समझेगा कि उसका उत्तर देना कोई आवश्यकता है नहीं, कोई ऑफिशियल पत्र तो आया नहीं है किसी दूसरे विभाग से। हो सकता है कि ऐसे पत्र को पढ़कर अधिकारी उसके नीचे टिप्पणी कर दे कि स्वीकृत है, या आपने किसी से मिलने की गुहार लगाई है तो लिख देगा कृपया मिलने दीजिए। तो इस तरह की जो पंक्तियां होती हैं ये होती हैं सूक्ष्म टिप्पण। मैं आशा करता हूं कि ये बात आपको समझ में आ गई है। अब इसी में आपसे टिप्पण और प्रारूपण में अंतर पूछा गया था, तो टिप्पण आपने समझ लिया, प्रारूपण आपने समझ लिया है। यदि टिप्पण और प्रारूपण में अंतर पूछने लगे तो आप टिप्पण को और प्रारूपण को आसानी से समझा सकते हैं। देखिए अगले प्रश्न में आपको कुछ अशुद्ध शब्द दिए जाएंगे और उन अशुद्ध शब्दों को आपको शुद्ध करके लिखना है, सही करके लिखना है। कुछ अशुद्ध शब्द दिए जाएंगे, उनमें से किन्हीं पांच को शुद्ध रूप में लिखना होता है। यह प्रश्न भी आना कंपलसरी है। अब यहां पर आपको कुछ शब्द दिख रहे हैं जो पिछले दो तीन वर्षों में पूछे गए हैं। ये अशुद्ध शब्द हैं और ये इनका शुद्ध रूप है। जैसे उपलक्ष्य को शुद्ध रूप में इस तरह से लिखा जाता है, गृहिणी को शुद्ध रूप में इस तरह से लिखा जाता है, क्षत्रिय को इस तरह से लिखा जाता है, जमुना को यमुना लिखा जाता है, नीरोग को शुद्ध रूप में इस तरह से लिखा जाता है। ये तो इसका संधि रूप है। भास्कर का शुद्ध रूप ये होता है, मातृभाषा का ये होता है, यहाँ पर री की मात्रा आती है। कभी अनेकों नहीं लिखा जाता, अनेक लिखा जाता है। ऐसे ही उज्ज्वल में स्वर रहित जय यानी आधा जय दो बार आता है, ये गलत है, ये वाला सही है। वैराग को इस तरह से सही लिखा जाता है, वैराग्य। स्वप्न को इस तरह से सही लिखा जाता है, जननी का ये शुद्ध रूप है, तैयार का शुद्ध रूप इस प्रकार से है। आंसू में यहां पर चंद्र बिंदु लगता है, ना कि अनुस्वार, ये आंसू का सही रूप है। लक्ष्य को लक्ष्य लिखा जाता है, ऋतु को सही रूप में इस तरह से लिखा जाता है, तदोपरांत का जो सही रूप है वो है तदुपरांत। इसी प्रकार वाल्मीकि को इस तरह से सही लिखा जाता है, वाल्मीकि, ये इसका शुद्ध रूप है। मुहूर्त का सही रूप इस प्रकार से है, यहां पर है के नीचे लघु उ की मात्रा है, यहां पर दीर्घ उ की यानी बड़े उ की मात्रा आएगी। दंपत्ति को इस तरह से सही रूप में लिखा जाता है, यह है दंपति का सही रूप। तो इन शब्दों को ध्यान से देख लीजिए और इसी के जैसे और शब्दों को भी आपको ध्यान से देख लेना है। ये तो मैंने पिछले दो तीन वर्षों में जो पूछे गए शब्द हैं उनको यहां पर समाहित किया है, इनको जरूर ध्यान से देख लीजिएगा। और जो सबसे लास्ट क्वेश्चन आएगा आपके सामने वो होगा कि किन्हीं पांच वाक्यों को शुद्ध रूप में लिखिए। छठे क्वेश्चन में तो आपको शब्दों को शुद्ध करवा रहा था, यहां पर आपको वाक्य को शुद्ध कराएगा। कुछ वाक्य आपको दिए गए होंगे और उनका आपको शुद्ध रूप लिखना है। यहां पर मैंने कुछ वाक्यों को शामिल किया गया है जो पिछले दो वर्षों में पूछे गए हैं। आइए इनको देखने का प्रयास करते हैं, समझने का प्रयास करते हैं, ध्यान से समझिएगा। पहला वाक्य है रविवार के दिन छुट्टी रहती है। तो ध्यान से देखिए, देखिए रविवार अपने आप में ही एक दिन का नाम है, तो आपको वापस से दिन शब्द प्रयोग करने की आवश्यकता नहीं है। इसको आपने सुपर फ्लश कर दिया दिन लगा करके, क्योंकि रविवार अपने आप में ही क्या है, दिन का नाम है। तो सही रूप क्या होगा इसका, रविवार को छुट्टी रहती है। अगला वाक्य कुछ इस प्रकार से है, गुरु की शुश्रूषा करनी चाहिए। अब देखिए ये शब्द शुश्रूषा मैंने आपको महात्मा गांधी के बारे में बताया था, वहां भी आया था सेवा शुश्रूषा। तो इस वाक्य में शब्द की शुद्धि की गलती है, तो ये सही कुछ इस प्रकार से होना चाहिए, गुरु की शुश्रूषा करनी चाहिए, ये सही शब्द है। अगला वाक्य है आप यह पुस्तक पढ़े हैं, तो इसका जो सही रूप होगा वो होगा आपने यह पुस्तक पढ़ी है। अगला वाक्य है मेरा मित्र महाकंजूस है। देखिए यहां पर आया है कंजूस शब्द और कंजूस शब्द से पहले लगा है महा। अभी जो महा शब्द है ये सम्माननीय और बड़े शब्दों के पहले लगता है। ये महाशब्द सम्माननीय और बड़े शब्दों के पहले लगता है। कभी भी ऐसे नहीं कहा जाता महाकंजूस महा अमीर, नहीं, तो यहां क्या आना चाहिए? यहां आना चाहिए बहुत। मेरा मित्र बहुत कंजूस है। अगला वाक्य है डर के मारे चोर दौड़ गया, तो ये सही क्या होगा? डर के मारे चोर भाग गया। अगला वाक्य है वे परस्पर एक दूसरे से बातें कर रहे थे। अब एक बात बताइए, परस्पर का भी मतलब क्या होता है? एक दूसरे से, और फिर वापस से हमने एक दूसरे फिर से यूज कर दिया इसमें। भाई परस्पर का मतलब ही होता है एक दूसरे से, और हमने इसमें फिर से एक दूसरे का यूज कर दिया, तो ये सही वाक्य किस प्रकार से होना चाहिए? ये होना चाहिए वे एक दूसरे से बातें कर रहे थे, या फिर ऐसे होना चाहिए वे परस्पर बातें कर रहे थे, क्योंकि परस्पर का ही मतलब होता है एक दूसरे से। अगला वाक्य है शिक्षा पद्धति बदलना चाहिए, तो इसका सही रूप होगा शिक्षा पद्धति बदलनी चाहिए। अगला वाक्य है प्राचार्य को निवेदन करना चाहिए, प्राचार्य को नहीं प्राचार्य से निवेदन करना चाहिए। अगला वाक्य है बेटी पराए घर का धन होता है, तो सही होगा बेटी पराए घर का धन होती है। अगला वाक्य है मेरा गुप्त रहस्य कोई नहीं जानता। एक बात बताइए, रहस्य तो अपने आप में ही गुप्त होता है, यदि ये गुप्त ही ना हो तो रहस्य किस बात का? तो यहां पर यह गुप्त शब्द लगाने की आवश्यकता नहीं है, ये इसको सुपरफ्लस कर रहा है, क्योंकि रहस्य अपने आप में ही गुप्त होता है। रहस्य कहते ही किसको है? जो गुप्त हो। तो यहां पर गुप्त लगाने की आवश्यकता नहीं है। मेरा रहस्य कोई नहीं जानता, ये इसका सही रूप होगा। अपनी अपनी कलमें लाओ, तो कलमें नहीं होता, यहां पर आएगा अपनी अपनी कलम लाओ। यहां ताजा गन्ने का रस मिलता है, नहीं, यहां गन्ने का ताजा रस मिलता है। वह रोगी बीमार है, भाई रोगी और बीमार एक ही तो बात है, यदि वो रोगी है तो बीमार है, सीधी सी बात है। तो ये वर्ड दो दो बार यूज करने की आवश्यकता नहीं है। तो या तो ये वाक्य ऐसे होना चाहिए कि वह बीमार है, या फिर वाक्य ऐसे होना चाहिए वह रोगी है। अगला वाक्य है मैं अपनी स्वेच्छा से पुस्तकालय गया था। अब यहां पर देखिए, देखिए स्वेच्छा का मतलब होता है अपनी इच्छा, और यहां पर अपनी शब्द फिर से लगा हुआ है पहले भी, तो अपनी और स्व, भाई स्वेच्छा क्या होता है? स्वधन इच्छा, तो ये इसमें स्व और ये अपनी दोनों का एक ही मतलब है। तो या तो ये वाक्य ऐसे होना चाहिए मैं अपनी इच्छा से पुस्तकालय गया था, या ये ऐसे होना चाहिए मैं स्वेच्छा से पुस्तकालय गया था, क्योंकि इस स्वेच्छा में स्व का मतलब ही होता है अपनी, और इस स्वेच्छा से पहले अपनी शब्द पहले ही आ गया है, तो ये सुपरफ्लस हो जाता है। तो या तो आप इस बात को ऐसे कहिए मैं अपनी इच्छा से पुस्तकालय गया था, या इस अपनी को हटा दीजिए, लिखिए मैं स्वेच्छा से पुस्तकालय गया था। अगला वाक्य है हमारी पुस्तक के अंदर लिखा है, ये वाक्य का अशुद्ध रूप है, ये इस तरह से होना चाहिए हमारी पुस्तक में लिखा है। अगला वाक्य है महादेवी वर्मा विद्वान स्त्री थी। तो देखिए महिलाओं के लिए विद्वान शब्द का प्रयोग नहीं होता, उनके लिए प्रयोग होता है विदुषी शब्द का। महादेवी वर्मा विदुषी स्त्री थी। बहुत सी बातें सीखना पड़ता है, तो सही रूप होगा बहुत सी बातें सीखनी पड़ती हैं। तो इस तरह से सात भागों के अंदर ये आपका पेपर होने वाला है, इसको आप अच्छी प्रकार से देख लीजिएगा। Thank you so much class देखने के लिए।